नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। चुनावी समर है उत्तर प्रदेश में 2022 का विधानसभा चुनाव काफी अहम है, जिसके चलते सम्मेलनों और दौरों का दौर शुरू हो चुका है। वहीं आज BJP को मजबूत करने के लिए सामाजिक प्रतिनिधि सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें सीएम योगी भी शामिल हुए और जनता को संबोधित किया। साथ ही पिछली सरकारों पर भी जमकर निशाना साधा। हमारे साथ अभी जुड़ेंगे BJP से प्रदेश महामंत्री पिछड़ा वर्ग मोर्चा से Ram_Chandra_Sing_Pradhan जी, जो हमारे कई सवालों का जवाब देंगे। तो उससे पहले हम आपको बता दें कि आज जब कार्यक्रम में सीएम योगी जुड़े तो उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और BJP के कार्यों को भी गिनाया। और अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं BJP से प्रदेश महामंत्री पिछड़ा वर्ग मोर्चा के Ram_Chandra_Sing_Pradhan जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि आज जो ये कार्यक्रम किया गया था, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है?
शिखा जी, इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य यह है कि भारतीय जनता पार्टी में बहुत सारे लोगों को जोड़ने का काम कर रही है।
जी
भारतीय जनता पार्टी अपना एक नारा है कि सबका साथ सबका विकास, और सबका साथ सबका विकास के तहत हम उन सब लोगों को जोड़ना चाहते हैं।
जी
हम गांव के घर घर तक पहुंचना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी जो पहुंचने का काम कर रही है कि जो शोषित रहे, वंचित रहे, जो विकास से अधूरे रहे, जिनका सम्मान नहीं हुआ, जिनको शासन सत्ता में भागीदारी नहीं मिली, ऐसे तमाम वंचित लोगों को भी
जी जी
ये काम भारतीय जनता पार्टी का है।
जी। तो सर, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि आज सीएम योगी भी इस कार्यक्रम में मौजूद रहे, उन्होंने विपक्ष पर और पिछली सरकारों पर जमकर निशाना साधा, तो मुख्यतः किन मुद्दों को लेकर निशाना साधा?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कोई विपक्ष पर निशाना नहीं साधा, उन्होंने विपक्ष को आईना दिखाया।
जी।
उन्होंने ये बताया कि 2017 के पहले इस प्रदेश में जंगल राज कायम था।
जी।
इस प्रदेश में जो काम भी होते थे उसमें कैसे बंदरबाट होता था, इस विषय पे उन्होंने लोगों को बताया।
जी।
और कैसे, क्योंकि वो जनता का भला नहीं कर रहे थे, वो तो अपने परिवार या सगे संबंधी लोगों का भला कर रहे थे, इस बारे में उन्होंने बताया।
जी। जी।
और उन्होंने बताया कि 2017 के बाद जब भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनी, जिसके मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी हुए, उनके शासन के समय कि क्या क्या हमने काम किए, क्या क्या काम हुए, क्या गरीबों के लिए काम हुए, क्या पिछड़ों के लिए काम हुए, ऐसी योजनाओं के बारे में बताया जो भी योजनाएं, चाहे वो केंद्र सरकार की हो चाहे वो प्रदेश सरकार की, इस बारे में उन्होंने बताया।
जी जी बिल्कुल। जी रामचंद्र जी, जिस तरह से सीएम योगी अपने संबोधन के दौरान तीखे शब्द बोल रहे थे, कहीं ना कहीं सपा पे तो जमकर निशाना साधते हुए दिखे ही, तो ऐसा क्या लगता है कि सपा अच्छा टक्कर दे सकती है 2022 के विधानसभा चुनाव में, या बाकी कोई पार्टी टक्कर देगी जैसे कांग्रेस है या कोई अन्य प्रतिद्वंदी, तो आपको क्या लगता है कि कौन टक्कर दे सकती है?
ये शिखा जी, मैं एक चीज आपको बता रहा हूँ कि 2017 में भारतीय जनता पार्टी 325 सीटें जीती थी सहयोगियों के साथ।
जी जी।
आज उससे हमारी अच्छी स्थिति है, उससे खराब नहीं है। तो आज जनता भी जानती है, हमने लगभग जो लोग हमसे छूटे भी थे हम उन तक भी पहुंच गए, तो उन तक भी पहुंचने का काम कर रहे हैं।
जी
हम उन लोगों के लिए भी काम किए हैं, हमारी सरकारों ने उनके लिए भी काम किया है जो लोग छूटे हुए थे, इसलिए वो भी हमसे जुड़े।
बिल्कुल।
इसलिए मैं आपको भरोसे के साथ कहना चाहता हूँ कि पिछली बार तो 325 सीटें सहयोगियों के साथ जीते, इस बार हम 350 सीटें जीतने वाले हैं। तो अब कौन टक्कर दे सकता है, कौन नहीं टक्कर दे सकता है, इसके बारे में मैं कैसे कहूँ।
जी रामचंद्र जी, 2022 के मुद्दे क्या हैं BJP के?
ये तो अभी हमारा जब चुनाव आएगा तो चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी अपना मैनिफेस्टो घोषणा पत्र पेश करती है, जो आपको मिलेगा, आपको पता लगेगा कि हमारे क्या मुद्दे होंगे, हम क्या आगे करने वाले हैं, भारतीय जनता पार्टी क्या सोच रही है।
जी जी
इसके बारे में मैं अभी इस बारे में बहुत कुछ नहीं बता पाऊंगा।
जी
लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जाती है तो उसके पहले घोषणा पत्र अपना जारी करती है। जैसे 2017 में जो घोषणा पत्र जारी किया था उसके तहत लगभग सारे कामों को पूरा कर चुकी है।
जी जी। तो इस बार कुछ अलग देखने को मिलेगा, जिस तरह से आप पिछड़े वर्ग को लेके चल रहे हैं और प्रदेश मंत्री हैं, तो क्या कुछ अलग देखने को मिल सकता है इस बार?
इस बार चुनाव बहुत अच्छा होगा। जो लोग मुंगेरी लाल के सपने देख रहे हैं, मैं उनको बताना चाहता हूँ कि उनके मुंगेरी लाल के सपने ही रह जाएंगे।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी के साथ सारे समाज के लोग हैं, यहाँ तक कि जो लोग भ्रमित किया जाता है कि अब हमारी साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ बहुत सारे अल्पसंख्यक समाज के लोग भी जुड़ रहे हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाएगी।
जी रामचंद्र जी, जिस तरह से देखा जाता है और ये कहा भी जाता है कि उत्तर प्रदेश में धर्म और वर्ग की राजनीति होती है, विकास के नाम पे बहुत कम ही राजनीति होती है और सभी जो विपक्षी दल हैं वो भी इस ओर ही बढ़ रहे हैं, अपने अपने वर्ग को साधने की कोशिश कर रहे हैं। तो BJP भी क्या इसी ओर चढ़ रही है या फिर विकास के मुद्दे को लेकर सबसे आगे बढ़ रही है?
नहीं शिखा जी, भारतीय जनता पार्टी विकास के मुद्दे पे ही आगे बढ़ रही है और सामाजिक, जो समाज के लोग बात करते हैं धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, तो अगर हम किसी, मान लो भारतीय जनता पार्टी किसी समाज के लिए कोई वंचित रह गया, उसके लिए अगर कुछ करना चाहते हैं, तो भले ही लोगों को लगता हो कि भारतीय जनता पार्टी भी जातिवाद की राजनीति कर रही है, धर्मवाद की राजनीति कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी तो उनका भला करना चाहती है जिनका भला अभी तक नहीं, तो उससे लोगों को भले ही लगता हो।
जी, तो सबका साथ और सबका विकास की बात कहती है BJP और ऐसा ही कर रही है।
आज ऐसा ही करेगी, ऐसा कह रही और ऐसा ही आगे करेगी।
जी जी जी। रामचंद्र जी, ऐसा भी कहा जाता है कि जितने भी पिछड़े और दलित वर्ग के जो वोट बैंक है वो बीएसपी के खाते में चले जाते हैं, तो BJP को मिलने की कितनी उम्मीद है? ऐसे कौन से काम किए हैं जिसकी वजह से BJP को दलित और पिछड़े वर्ग के वोट मिलेंगे?
शिखा जी, ये तो आप बहुत अच्छी तरीके से जान लीजिए कि ये बात सत्य है आपकी कि पिछड़े और दलित कभी बहुजन समाज पार्टी के साथ और बहुजन समाज पार्टी के ऊपर बहुत भरोसा किया, बहुजन समाज पार्टी को जीरो से आसमान तक पहुंचाया, जमीन से आसमान तक पहुंचाया, पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई, लेकिन कहीं ना कहीं वो उपेक्षित हुए।
जी।
जिन मुद्दों से वो लड़ के आए, जिन मुद्दों के खिलाफ वो संघर्ष करके आए, उनको पीछे करके भारतीय जनता पार्टी आज उस तरह का काम कर रही जो बहुजन समाज पार्टी ने नहीं किया।
जी।
इसीलिए तो बहुजन समाज पार्टी को छोड़कर लोग भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी पे भरोसा कर रहे हैं।
जी
इसलिए भारतीय जनता पार्टी के प्रति पिछड़े और अनुसूचित जाति के लोग आज आकर्षित हो रहे हैं, क्योंकि उनके पक्ष में, उनके फेवर में जो भी निर्णय सरकार ले रही है, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे प्रदेश सरकार हो, इन सरकारों ने हमेशा, मैंने कहा ना कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने सरकार बनने से जिस दिन पहली बार 2014 में सरकार बनी थी उनकी, जब पहली दिन उन्होंने शपथ लिया था प्रधानमंत्री जी, तो उस समय मीडिया के साथियों ने उनसे पूछा था कि आपकी सरकार की प्राथमिकता क्या है।
जी। जी। जी।
तब हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि हमारी सरकार कमजोर, शोषित, समाज के लोगों को समर्पित है।
जी
उसी के तहत उन्होंने तमाम सारी योजनाएं शुरू की। आज 7 साल हो गए, 7 साल में ऐसी योजनाएं उन्होंने किया। योजनाओं का नाम गिनाएंगे तो बड़ा लंबा टाइम लगेगा।
जी।
लगभग 150 ऐसी योजनाएं हैं जो गरीबों के हित में है, कमजोर लोगों के हित में है, दलितों के हित में है, पिछड़ों। उसी के तहत भारतीय जनता पार्टी शुरू।
रामचंद्र जी, एक बड़ा सवाल ये भी उठता है जी, विपक्ष ये भी कहता है कि योजनाएं गरीबों तक नहीं पहुंच रही हैं और ऐसा कहीं कहीं पे देखा भी गया है कि सरकार योजनाएं तो चला रही है लेकिन उसका लाभ मिल नहीं रहा है, ना ही वो पीड़ितों तक योजनाएं पहुंच रही हैं, तो कमी कहाँ रह जाती है जो ऐसी आवाजें उठती हैं?
शिखा जी, हम इस बात से आपके सहमत नहीं है।
जी
ये बात तो पहले इस सरकार में होती थी। इसके पहले हमने सुना है, जब हम लोग छात्र राजनीति करते थे तो राजीव गांधी जी कहा करते थे कि अगर हम 1 रुपया भेजते हैं तो उसका 10 पैसा लाभार्थी तक पहुंचता है
जी जी
और 90 पैसा रास्ते में ही गायब हो जाता है।
जी
जगह जगह कैसे बढ़ता है, कहाँ कहाँ जाता है, ये उन्हीं के कांग्रेस के नेता और देश के प्रधानमंत्री रहे राजीव जी कहा करते थे। लेकिन आज ऐसा नहीं होता। आज प्रधानमंत्री जी जो जनधन खाते खुलवाए और उन जनधन खातों के माध्यम से इस वो पैसा जो भेजते हैं, आज अगर वो 1 रुपया भेजते हैं तो सीधा 1 रुपया लाभार्थी के खाते में।
जी
इसलिए हम इस बात से आपके सहमत नहीं, उनको कहते हैं वो गलत कहते हैं। आज लाभार्थियों को सीधे फायदा हो रहा है, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी का और प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी का के ऊपर लोगों का भरोसा बढ़ा है। विश्वास
जी। रामचंद्र जी, जिस तरह से विपक्ष कई मुद्दे उठाता है तो उन्हीं के मुद्दों को उठाते हुए मैं आपसे सवाल करूंगी कि कई ऐसी चीजें हैं जैसे रोजगार का मुद्दा हो गया, महंगाई का मुद्दा हो गया, इस पे क्या कहेंगे? इस पे लगातार विपक्ष घेरता रहता है BJP को।
देखिए, हाँ, BJP को घेरता रहता है, लेकिन उनको अपने परिवार में भी जाके देखना चाहिए कि उनके समय में क्या हुआ है।
जी
और जो जहाँ तक बेरोजगारी का सवाल है कि ये सही नौकरियां तो हर आदमी को नहीं मिल सकती, लेकिन उसके बाद भी प्रधानमंत्री ने तमाम ऐसी योजनाएं शुरू की जो केंद्र सरकार द्वारा संचालित है और उसमें ये प्रयास हो रहा है बराबर कि लोगों को रोजगार से जोड़ा।
जी जी।
तो ऐसी चिंता हमारे प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं और इस पे वो आगे बढ़ रहे हैं और वो समय दूर नहीं, कम थोड़े ही समय में आपको दिखाई पड़ेगा कि लोगों को रोजगार से कैसे जुड़े और कैसे रोजगार तो मिले, इसकी चिंता कर रहे हैं।
जी जी रामचंद्र जी, जिस तरह से महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए, शिक्षित करने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं, उसके बाद भी अपराध देखने को मिलते हैं। वो बात करें दहेज की या फिर जो है उनकी हत्या की, उनके साथ दुष्कर्म की, वो अभी भी देखने को मिल रहे हैं सख्त कानून होने के बावजूद भी। तो क्या कहीं कमी देखने को मिल रही है जिस वजह से ये हो रहा है, या फिर क्या वजह है?
शिखा जी, ये सही है कि जो हमारी सरकार ने जो प्रयास किए हैं महिलाओं पर अत्याचार कम किए, लेकिन जैसे तमाम अत्याचार कम हुआ, कुछ क्राइम भी कम हुआ जो उनके था, लेकिन आज भी कुछ, मैं फिर आपसे एक बात कहूंगा कि इतने दिन की बिगड़ी हुई व्यवस्था को ठीक करने में थोड़ा समय लगेगा।
जी बिल्कुल।
तमाम ऐसे समाज में आज भी हम समझते हैं कि अपराध में कमी नहीं, बिल्कुल अपराध बंद हो, ऐसी मुझे।
जी बिल्कुल, उत्तर प्रदेश भी यही चाहता है कि अपराध एकदम मुक्त हो जाए। जिस तरह से अपराध देखने को मिलता है, कोई भी हत्या होती है और विपक्ष वहां पे पहुंचने की कोशिश करता है रामचंद्र जी, लेकिन सरकार द्वारा, प्रशासन द्वारा उन्हें रोक दिया जाता है। तो इसके पीछे की क्या वजह है? अगर कोई विपक्षी दल सांत्वना देना चाहता है, मिलना चाहता है, तो रोक क्यों दिया जाता है?
जी, अगर कोई मिनिस्टर कोई ईमानदारी से, वैसे तो कितने लोग जाते हैं कहाँ पर कहाँ कहाँ जाकर के सांत्वना देने जा रहे हैं, किसी मुद्दे को उनको राजनीति करने जाते हैं, वो उनसे सिंपैथी करने नहीं जाते, वो उनके घर जाकर के उनसे सिंपैथी जताने नहीं जाते, वो राजनीति करने जाते हैं, अपनी राजनीति चमकाने जाते हैं।
जी जी जी
तो विपक्ष के लोग हैं, अगर यही करना हो तो ऐसा अगर करते तो शायद भारतीय जनता पार्टी को एक मौका नहीं मिलता, क्योंकि इसके पहले तो वो भी रहे हैं, उनकी सरकारें नहीं है, उन सरकारों में उन्होंने उनको याद करना चाहिए उनके समय में क्या क्या होता रहा।
जी जी जी।
तो ये एक राजनीतिक
लेकिन क्या आपको नहीं लगता इस तरह से रोकने से और हाईलाइट हो जाता है मामला और ज्यादा गर्मा जाता है कोई भी मुद्दा?
कहाँ रोकता है कोई? सब लोग जा रहे हैं, सब गए ना रोकने में, लेकिन उदंडता करोगे तो योगी जी ने तो कहा है भाई कि अगर उदंडता करोगे, सरकारी नुकसान पहुंचाओगे तो फिर आपके साथ पुश्ते तक उसकी भरपाई करेंगे।
जी जी जी
आप शांतिपूर्ण आंदोलन करिए, कौन रोक रहा है? करना चाहिए। विपक्ष का काम है सरकार के को आईना दिखाना, ये मानते हैं, लेकिन उदंडा ही नहीं करना चाहिए ना।
जी बिल्कुल बिल्कुल। रामचंद्र जी, आज एक ऐतिहासिक दिन है, आज 100 करोड़ के वैक्सीनेशन को जो आंकड़ा है वो पार कर लिया है देश ने, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? बड़ी उपलब्धि है ये देश के लिए।
मैं ये कहना चाहता मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज से पहले, आज 2 साल पहले जब कोरोना आया, और उसके पहले भी इस देश में तमाम बीमारियां आई, प्लेग आया, हैजा आया, चेचक आई और तमाम बीमारियां आई।
जी,
मैं ये कहना चाहता हूँ कि इससे पहले एक एक वैक्सीन आने में हम दूसरों पे डिपेंडेंट रहते थे। दूसरे देश के लोग जब हम उनसे उम्मीद करते थे, हम उनसे निवेदन करते थे, भीख जैसी मांगते थे, तब वो अपने यहाँ जब वैक्सीनेशन पूरा कर लेते थे, अपने यहाँ उस रोग से मुक्त कर लेते थे, तब वो हमारे यहाँ भेजते थे। आज बड़ी खुशी की बात है, ये अच्छी बात है कि भारत माननीय प्रधानमंत्री narendra modi जी के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है और वैक्सीनेशन के मामले में एक साल के अंदर अंदर दो दो वैक्सीन भारत सरकार ने बना दी, भारत के वैज्ञानिकों ने बना दी।
जी जी बिल्कुल
इसके लिए भारत के वैज्ञानिक, भारत की सरकार, इसके लिए मोदी जी बधाई के पात्र हैं। आज 100 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन हो रहा है, ये बड़ी बात है, ये छोटी बात नहीं।
हमारे साथ चर्चा पे BJP से प्रदेश महामंत्री पिछड़ा वर्ग मोर्चा से Ram_Chandra_Sing_Pradhan जी जुड़े थे, जिन्होंने हमारे कई सवालों के जवाब दिए और बताया कि BJP किस तरह से काम कर रही है और विपक्ष को आईना दिखा रही है कि उनके काम में किस तरह से कमी रह गई थी। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। आप देखते रहिए prime tv.